वीडियो में हम सभी बहुपद यानी polynomial को पढ़ना है हमें। और फिर से एक बार बताना चाहेंगे आपका ये NCERT टॉप जो बुक है वो प्लस आर डी शर्मा, इतना सारा का सारा हम लोगों को क्या करना है, कवर करना है। ये जो दोनों बुक है, इन दोनों बुक को अगर पढ़ लिया जाए तो चाहे वो cbse बोर्ड हो या फिर यूपी बोर्ड हो, दोनों के लिए क्या होगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस वाले जो क्वेश्चन होते हैं वो मिल जाते हैं। और अगर ऐसा कर लिया जाता है तो मेरा ऐसा मानना है खुद का कि आप अपने एग्जाम में हंड्रेड परसेंट नंबर को गेन कर सकते हैं। हंड्रेड मार्क्स का जो पेपर होता है आपका वो टोटल का टोटल आपको मिल जाएगा, एक भी नंबर छूटने वाला नहीं है। तो आशा करते हैं कि आप इन दोनों टॉप बुक को एकदम बिल्कुल अच्छे तरीके से तैयार करेंगे। एक बात बता दें, NCERT तो आपका केवल एग्जाम के लिए है, लेकिन प्लस आर डी शर्मा की बुक अगर आप कवर करते हैं तो साथ ही साथ आपको एक्स्ट्रा नॉलेज देता है जो फ्यूचर के कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए आपको तैयार करता है। तो ये दोनों बुक आपके लिए क्या है, बेहद ज़रूरी है। पढ़ना तो चाहिए, सबको पढ़ना चाहिए, जो एक बच्चा वीक हो उसको भी, जो एकदम एडवांस हो, जो पढ़ने में बिल्कुल तत्पर हो उसको भी पढ़ना चाहिए। तो हम ऐसे बच्चों का बिल्कुल स्वागत करते हैं जो मेहनत कर सकते हैं और अपने मेहनत के बलबूते अपने मुकाम को हासिल कर सकते हैं। तो बस ऐसे ही बच्चों की मुझे तलाश है। और मेरे जो जितने भी पढ़ाए हुए बच्चे हैं और प्रेजेंट टाइम में जो हमारे class10th के बच्चे हैं उन्हीं के सपोर्ट से मैं इस क्लास को स्टार्ट कर रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस नए क्वेश्चन को, जो हो सकता है इसके पहले हमने इसको सॉल्व कराया हो, लेकिन फिर भी आज कुछ नए रूप में होगा। यदि बहुपद a square plus four x square plus thirteen x plus two a के शून्यक एक दूसरे के व्युत्क्रम है तो ए का मान ज्ञात कीजिए। कल भी हमने इस तरह का एक क्वेश्चन करा रखा था और आज फिर एक क्वेश्चन हमने लेकर के आ गए हम, और इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। अगर आप लोगों को आ रहा हो तो आप लोग भी अपने कॉपी पेन को उठाइए और हमारे साथ साथ सॉल्व करिए, बिना कॉपी पेन के मज़ा नहीं आने वाला है। आपको सॉल्व करना है तो हमारे साथ साथ बने रहिए और सॉल्व करिए। देखिए यहाँ पे क्या दिया, शून्य के एक दूसरे के क्या है, व्युत्क्रम। तो जीरोज है, जीरोज आप जानते हैं ना, जीरोज जो होता है वो अल्फा और बीटा होता है। लेकिन यहाँ हम कह रहे हैं कि अगर एक अल्फा है तो दूसरा क्या रहेगा, वन अपान अल्फा रहेगा। अपने पास दो शून्यक हैं, एक अल्फा है तो दूसरा वन अपान अल्फा है। तो इनका जो प्रोडक्ट वैल्यू होता है, आप ये जानते हैं alpha into beta is equal to क्या होता है, सी अपान ए होता है। ये आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो आप लर्न कर लीजिए। दो शून्यकों का जो मल्टीपल वैल्यू होता है, जो प्रोडक्ट वैल्यू होता है वो क्या होता है, सी अपान ए होता है। तो इसी वैल्यू को हम रखेंगे। चलिए अपने पास एक जीरोज क्या है, अल्फा है, दूसरा जीरोज क्या है, वन अपान अल्फा हो गया, इज इक्वल टू सी के प्लेस पे क्या, ये आपका क्या होता है, सी होता है। कैसे, इतना total a x square plus b x plus c, यानी जो आपका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है कौन सा, a x square plus b x plus c, ये क्वाड्रेटिक polynomial का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है वो यही होता है। तो वहाँ से कंपेयर करेंगे तो सी के प्लेस पे कौन आता है, टू ए आ गया, और बाई में कौन हो जाएगा, ए स्क्वायर प्लस फोर हो जाएगा। तो चलिए हमने राइट कर दिया। अब देखिए अल्फा से अल्फा क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा, वन इज इक्वल टू बनेगा टू ए अपान क्या, ए स्क्वायर प्लस फोर। इसको ट्रांसफ़र कर लीजिए एल एच एस में तो बनेगा A square plus four is equal to two A, और एल एच एस में लेके आ जाइए A square plus four minus two A is equal to zero. इसको और अच्छे से राइट करेंगे तो लिखाएगा A square minus two A plus four is equal to zero. आपको बता दें ये ए माइनस टू का होल स्क्वायर होता है जी, आप फैक्टराइज करोगे तो भी मिलेगा यही चीज़, है ना, इज इक्वल टू जीरो। तो क्या बनने वाला है, A minus two is equal to zero, तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाता है, टू, आपका यहाँ पर आंसर हो जाता है। बहुत ही आसान ये सभी क्वेश्चन है, और अगर ये एग्जाम में आता है तो केवल NCERT पढ़ने वाला बच्चा तो इसको नहीं कर पाएगा, उसके लिए मुश्किल हो जाता है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ आपको एक्स्ट्रा नॉलेज की ज़रूरत होती है, वो आपको पहले समझ में आ जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, यदि एक बहुपद के शून्यकों का योग alpha plus beta is equal to four है और गुणनफल यानी उसका प्रोडक्ट कितना है टू है, तो एक ऐसे बहुपद को बनाइए जिसके शून्यक अल्फा प्लस बीटा और अल्फा माइनस बीटा है। यानी आपको ऐसे शून्यक को लेना, जैसे हमने मान लिया एक अल्फा डैश है, वो कौन है, अल्फा प्लस बीटा, एक है बीटा डैश, चलिए लिख दीजिए beta dash is equal to alpha minus beta. तो हमको एक क्वाड्रेटिक polynomial बनाना है, वो क्या होगा क्वाड्रेटिक polynomial. कल भी हमने इस तरह का एक क्वेश्चन ले रखा था। क्लास लेने का एक और पर्पज है मेरा कि प्रीवियस जो क्वेश्चन है वो मेरे रिपीट होते रहें, ताकि आप कोई चीज़ भूलो मत, जो भी पढ़ो वो इसको सॉलिड रूप से तैयार करते चलो हमारे साथ साथ। तो पी एक्स इक्वल टू क्या हो जाएगा, x square minus alpha dash plus beta dash into x plus alpha dash beta dash. ये आपका क्या हो गया, क्वाड्रेटिक polynomial हो गया। अब हमको यही अल्फा डैश और बीटा डैश कहीं से फाइंड आउट करना अगर मिल जाता है तो हम क्या करेंगे, वैल्यू को पुटअप करेंगे। एक चीज़ और देखिए, अल्फा प्लस बीटा तो हमको पता है कितना, ये देखिए ये कितना है फोर है, तो हमने राइट कर दिया यहाँ पे क्या, अल्फा प्लस बीटा के जगह पर फोर। बस हमको ये माइनस वाला टर्म नहीं पता, तो माइनस वाले टर्म को पहले कैलकुलेट करते हैं ना जी। Alpha minus beta is equal to आप लिख सकते हो अंडर रूट में क्या लिख सकते हो, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर। ये फार्मूला जो है या ना जी, इसको क्या कहेंगे हम लोग, फार्मूला कहेंगे। बिल्कुल इसको लर्न रखिएगा, बिना इसके आपके क्वेश्चन नहीं सॉल्व होने वाला, ठीक है। तो इसको लर्न कर लीजिएगा। अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू कितना है, फोर है, तो फोर का स्क्वायर हो जाएगा minus four into alpha into beta की वैल्यू कितना है, टू है, तो ये कितना हो जाएगा भाई, सिक्सटीन माइनस एट हो गया, सिक्सटीन माइनस एट क्या हो जाएगा, अंडर रूट में ही आपका एट हो गया, ठीक है। अब एट का स्क्वायर रूट अगर आप सॉल्व करिएगा तो टू अंडर रूट टू हो जाएगा, ठीक है। इस वैल्यू को क्या करिएगा, यहाँ हमने एक बार राइट कर दिया क्या, टू अंडर रूट टू, है ना। अच्छा, कुछ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा ये कैसे हो गया भाई, तो चलिए बता देते हैं, two into two into two है ना जी, ये तो पेयर बन गया, तो पेयर बन गया जिसका वो बाहर आ जाएगा, ये वाला बेचारा अंदर ही पड़ा रह जाएगा, कहाँ पर, यहाँ है ना, बिल्कुल। अब क्या करिएगा, वैल्यू को रख दीजिए x square minus alpha dash plus beta dash, ये आप देख पा रहे होंगे फोर Four plus two under root two हो गया, ये इतना हो गया बाहर एक्स, और alpha dash into beta dash अभी हमको चाहिए, तो चलिए हम यहीं पे इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। अल्फ़ा डैश बीटा डैश की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, ये देखिए फोर हो गया और ये क्या है टू अंडर रूट टू हो गया, इनको मल्टीप्लाई करिएगा तो हो जाएगा एट अंडर रूट टू, है ना। तो यहाँ पर plus eight under root two रख दीजिए, ये आपका क्वाड्रेटिक polynomial बन करके तैयार हो गया, है ना। क्वेश्चन ये घुमा देता है, इसी तरीके से आपको परेशान कर देता है, लेकिन आपको घूमना और परेशान होना नहीं है। जिस तरीके से हमने बताया क्या रिक्वायरमेंट थी, देखिए अल्फा माइनस बीटा की रिक्वायरमेंट थी, तो हमने क्या किया एक फार्मूले से, कहाँ से पता चल रहा है बीटा डैश में हमारा आ रहा है अल्फा माइनस बीटा, तो हमको इसी के मदद से जो क्वेश्चन गिवन है उसी के मदद से क्या करना है, अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू निकाल लेना है और यहाँ पे फार्मूला अपना फार्मूले में रख देना है और क्या हो जाएगा, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, एक त्रिघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके एक एक शून्यकों का योग बता दें आपको, जो त्रिघात polynomial होता है उसका जनरल फॉर्म क्या होता है, मैं पूरा बताऊंगा आपको। देखिए क्या होता है, a x cube plus b x square plus c x plus d के जो शून्यक होते हैं अल्फा बीटा और क्या होते हैं गामा होते हैं, ये तीन शून्यक होते हैं। तो इनमें क्या रिलेशन होता है, alpha plus beta plus gamma is equal to होता है minus b upon a, alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha is equal to होता है सी अपान ए, और alpha beta gamma is equal to होता है माइनस डी अपान ए। इतना हो गया, ठीक है, ये फार्मूले में। लेकिन हमको क्यूबिक polynomial बनाना है, तो इस क्यूबिक polynomial को बनाने का अपने पास फार्मूला होता है, वो फार्मूला क्या है, देखिए x cube minus alpha plus beta plus gamma into x square plus alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha into क्या एक्स और माइनस अल्फा बीटा गामा, यही वैल्यू हमको चाहिए। आपको बता दें यहाँ पे दिया है एक एक शून्यकों का योग, यानी alpha plus beta plus gamma की जो वैल्यू दिया है वो कितना दिया है, माइनस थ्री दिया है। फिर दिया दो दो शून्य को गुणनफल का योग कितना दिया है, फाइव दिया है, तो उसको आप क्या लिखोगे, यहाँ पे मिलेगा माइनस का थ्री, दो सॉरी माइनस ओनली फाइव मिलेगा। ये देखिएगा दो दो शून्यकों के गुणनफल का फार्मूला क्या है यहाँ पर, फाइव सॉरी वैल्यू कितना है, फाइव है। और तीन तीन शून्यकों के गुणनफल की अगर बात करेंगे तो यानी alpha beta gamma is equal to कितना मिलेगा, टू मिलेगा। ये सभी वैल्यू क्या करिएगा आप यहाँ पर रख दीजिए और आपका आंसर बन करके तैयार हो जाता है। X cube minus alpha plus beta plus gamma की जगह पे आपको क्या रखना, माइनस का थ्री रख देना, x square plus alpha beta plus beta gamma plus gamma alpha की वैल्यू कितना है, फाइव है, तो लिख दीजिए फाइव एक्स, और अल्फा बीटा गामा की वैल्यू कितना है, माइनस टू, तो आपका ये कंप्लीट आंसर बनेगा x cube plus three x square plus five x minus two. ये आपका क्या हो गया, यहाँ का आंसर हो गया। चलिए बढ़ते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यक, देखिए alpha is equal to minus two दिया है, बीटा इज इक्वल टू दिया है क्या सिक्स, तो आपके पास क्यूबिक polynomial के पहले तो इसको ऐड कर लीजिए, alpha plus beta is equal to हो जाएगा minus two plus six is equal to only plus का फोर हो जाएगा। फिर क्या बनेगा, alpha into beta is equal to minus two into six is equal to क्या माइनस का ट्वेल्व हो जाएगा। फार्मूला क्या होता है, P x is equal to x square minus alpha plus beta into x plus alpha beta. ये वैल्यू आपको क्या करना है, यहाँ पर रख देना है, x square minus alpha plus beta के प्लेस पे हमको क्या रखना है, फोर रख देना। तो चलिए फोर रख दिया हमने, और अल्फा इंटू बीटा की जगह क्या रखना, माइनस का ट्वेल्व, तो माइनस का ट्वेल्व रख दिया। अब ये जा करके आपका आंसर बन करके तैयार हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है यदि एक बहुपद x cube minus three x square plus four x minus eight के शून्यक a minus b a a plus b हैं तो ए और बी के मान बता दीजिए। इस तरह का क्वेश्चन हमने प्रीवियस वीडियो में भी बता रखा है, ये बार बार मैं रिपीट कर रहा हूँ ताकि आप इसको क्या कर लो, अच्छे से सीख लो। तो देखो सबसे पहले काम क्या करना है, यहाँ पे अल्फा इज इक्वल टू लिख दीजिएगा a minus b, beta is equal to लिख दीजिएगा ए, और गामा इज इक्वल टू लिख दीजिएगा क्या, ए प्लस बी। अब alpha plus beta plus gamma is equal to होता क्या है, माइनस बी बाई ए होता है, ठीक है। अब यहाँ पे लिखिएगा a minus b plus a plus a plus b is equal to, ये देखिएगा माइनस और ये माइनस क्या होगा, माइनस थ्री और माइनस का यहाँ पे वैल्यू क्या, प्लस का थ्री हो जाएगा बाई वन। और देखिएगा बी से बी क्या हो गया, कैंसिल हो गया, ये three a is equal to बनेगा three, A is equal to लिखिएगा थ्री अपान थ्री कैंसिल हो गया, इज इक्वल टू क्या आ गया वन। अभी ए की वैल्यू हमको मिला है, लेकिन हमको क्या चाहिए, बी की भी वैल्यू चाहिए। तो alpha beta gamma is equal to होता है माइनस डी बाई ए, है ना जी, क्या होता है minus d by a. Alpha beta gamma, अब देखिए यहाँ पे वैल्यू क्या, अल्फा की वैल्यू क्या, ए माइनस बी है और फिर ए है, और गामा की वैल्यू क्या है, a plus b is equal to minus d minus minus ये देखिए प्लस का हो जाएगा, यानी एट अपान क्या लिखिएगा वन। ये आपका टोटल बन जाएगा a square minus b square और इंटू में क्या a is equal to eight. A की वैल्यू आपके पास कितना है, वन है, तो यहाँ पुट कर दीजिए, वन का स्क्वायर वन हो जाएगा, माइनस बी स्क्वायर इंटू में क्या वन इज इक्वल टू एट हो गया। अभी one minus b square is equal to eight transfer कर दीजिए, b square is equal to हो जाएगा ये क्या आपका one minus eight. One minus eight की जो वैल्यू होता है माइनस का अंडर रूट, सो सॉरी ये मिस्टेक हो जा रहा है, b square is equal to हो जाएगा माइनस सेवन, है ना। अभी यहाँ से b की जो वैल्यू निकालेंगे तो ये अनडिफाइंड हो जाता है, b is equal to under root minus seven. ये ऐसी संख्या जिसे कहा जाता है काल्पनिक संख्या, क्या कहते हैं, काल्पनिक, है ना, ये काल्पनिक नंबर है। अंडर रूट में कभी भी माइनस का कोई नंबर आता है तो इसको क्या कहा जाता है, इमेजिनरी नंबर कहा जाता है, ठीक है। इसको आप b की वैल्यू सब बना करके रोक दीजिएगा और ये आपका क्या है, a की वैल्यू हो गया, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, यहाँ पर नेक्स्ट है एक बहुपद x cube plus five x square minus x minus five के शून्य क्या है, वन और माइनस वन है, तो अन्य शून्य। देखिए कल क्वेश्चन हमने करा रखा था, फिर से एक बार आ गया आपके सामने। तो सबसे पहले आप p x is equal to लिखिएगा क्या, x cube plus five x square minus x minus five है ना, और एक x is equal to one, दूसरा x is equal to minus one. यहाँ से आप g x is equal to लिखिएगा, इनके मदद से क्या बन जाएगा, बनेगा एक्स माइनस वन, जो प्लस है वो माइनस का, जो माइनस है उसको प्लस का बना के रखते हैं, हो जाएगा ये एक्स स्क्वायर माइनस वन। फिर जी एक्स से हमको क्या करना है, पी एक्स को डिवाइड करना है, तो लिखिएगा एक्स स्क्वायर माइनस वन और किसको डिवाइड करना है, x cube plus five x square minus x minus five, इसको डिवाइड कर देते हैं, देखते हैं क्या आता है। यहाँ एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर में किससे मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स से, तो ये बनेगा एक्स क्यूब और फिर माइनस एक्स, तो माइनस एक्स यहाँ राइट कर दीजिए, सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, प्लस ये कैंसिल हो जाता है और यह भी कैंसिल हो जाता है, five x square minus five, इस बार किससे मल्टीप्लाई करेंगे, प्लस फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये फिर हो जाएगा five x square minus five, sign change करेंगे और कैंसिल कर देंगे, टोटल क्या हो गया, जीरो हो गया। अब जो आपका ये क्यू एक्स है, क्यू एक्स कौन आपका ये वैल्यू है, क्यू एक्स की जो वैल्यू है वो कितना है, एक्स प्लस फाइव है। तो जो आंसर बनेगा यहाँ से क्या बनेगा, इसी के साइन को आप चेंज करके लिख दो, एक्स इज इक्वल टू क्या हो गया, माइनस का फाइव। जो आपका तीसरा शून्यक है, यानी ये क्यूबिक polynomial था, इसके पास कुल कितने शून्यक होंगे, तीन शून्यक होंगे, एक तो ये दिया है, दूसरा ये दिया, तीसरा हमने निकाला, यानी तीनों शून्यक हमको मिल जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमने कल इसको करा रखा था, एक बार फिर से इसको रिवाइज करने की बात आ गई है सामने, क्योंकि रिवीजन भी जरूरी है हमारे लिए। यदि अल्फा और बीटा द्विघात बहुपद x square plus b x plus c के शून्यक हैं तो alpha square plus beta square upon alpha plus beta का मान क्या होगा। इस पेज पे ना करके हम नेक्स्ट पेज पे इसको सॉल्व करने जा रहे हैं। देखिए हमारे पास क्या है, a x square plus b x plus c है, है ना। यहाँ से alpha plus beta is equal to क्या लिख सकते हैं, माइनस बी अपान ए, और alpha into beta is equal to लिख सकते हैं सी अपान ए। हमको वैल्यू किसका चाहिए, alpha square plus beta square upon alpha plus beta की वैल्यू चाहिए। तो इसमें हमको इसकी वैल्यू तो पहले पता होना चाहिए, तो उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, alpha square plus beta square is equal to लिखेंगे अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. अब यहाँ पे वैल्यू रख देंगे क्या, माइनस बी अपान ए। देखिए कुछ क्वेश्चन में यहाँ ए बी और सी की जगह पर कोई डिजिट रखा जा सकता है, कोई नंबर रखा जा सकता है। हम तो बार बार जनरल फॉर्म में रख करके सॉल्व कर रहे हैं। कुछ क्वेश्चन में आपको ये किस तरह दिया जाएगा, नंबर यानी संख्या दे देगा तो आपके लिए आसान रहेगा।
ऐसे भी सवाल बनाया जा सकता है, तो आप ध्यान दीजिएगा इस पर। माइनस टू इंटू क्या हो जाएगा, सी अपान ए, ये हो जाएगा बी स्क्वायर अपान क्या A square minus two C upon क्या बन गया ए। एलसीएम ले लीजिएगा, बनेगा क्या ए स्क्वायर बनेगा, बी स्क्वायर माइनस, देखिए ए से स्क्वायर को डिवाइड करिएगा तो क्या मिलेगा ए, और टू सी में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो टू ए सी हो जाएगा, ठीक है। अब आपके पास ये वैल्यू रखने के लिए मिल गया, कितना मिल गया B square minus two A C upon क्या ए स्क्वायर। ये अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू माइनस बी बाई ए है ना, क्या लिखेंगे माइनस बी बाई ए, तो ए ऊपर चला जाएगा और बी नीचे आ जाएगा, क्योंकि ये अपान में था ना, ये देखिए नीचे था, ये उल्टा हो जाता जब वैल्यू रखेंगे तो एक ए से क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, तो minus B square minus two A C upon क्या लिखेंगे ए बी, क्योंकि यहाँ एक ए बचेगा और ये बी, तो ए बी हो गया है ना। इस तरीके से आपका ये भी क्या होगा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। अब इतने क्वेश्चन हमारे थे आज के इस वीडियो में, हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसको आप सबको बताए हैं, तो आशा करते हैं कि आप भी इसको अच्छे से तैयार कर लेंगे और अपने एग्जाम के लिए इनको क्या करोगे नोट करके रखोगे, क्योंकि क्वेश्चन तो बहुत ही अलग थे ये सभी, और अगर आप केवल NCERT पढ़ते तो आपको पता चलता होगा कि ये सच में बहुत ही अलग और एडवांस तरीके के क्वेश्चन है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से और अच्छे सवाल।